Hello friends, welcome to my UPG education channel. So friends, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। साथियों, आप सभी की स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। साथियों, यह सेशन आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आप सभी को पता ही होगा कि इस सेशन में आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ। इसमें पेपर दिखाने वाला हूँ साथियों 2021 का, जो कि आप सभी का सब्जेक्टिव हुआ था, क्योंकि आप सभी को यह भी पता होगा कि इस बार साथियों सब्जेक्टिव क्वेश्चन होने वाले हैं, इसलिए आप सभी को यह पूरा सेशन ज़रूर ध्यान से देखना है। साथियों, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर साथियों आप सभी के लिए bsc agriculture से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन मिलती हैं। साथियों, यहाँ पे सभी लेक्चर लिए जाते हैं जो कि आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आगे साथियों आप सभी के लिए यह भी बताएंगे कि सारे सेशन लेकर आऊँगा, जितने भी बीएससी फर्स्ट semester से लेकर साथियों सेवन semester तक साथियों सारे सेशन चलाऊंगा। इसलिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा जो भी bsc agriculture की तैयारी कर रहे हैं या फिर bsc agriculture करने वाले हैं। साथियों साथियों चलिए शुरू करते हैं इस सेशन को, ज़्यादा टाइम ना गंवाते हुए। bsc agriculture honours साथियों एग्जामिनेशन 2021 का पेपर है, जो कि साथियों फर्स्ट semester का है, एग्रीकल्चर हेरिटेज। साथियों इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि ये फर्स्ट semester का है या थर्ड semester का है या फिफ्थ semester का है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि क्वेश्चन इतने ही पूछे जाते हैं जितने इसमें साथियों क्वेश्चन पूछे गए हैं, इतने ही पूछे जाएंगे साथियों हर semester में। इस बार भी kanpur यूनिवर्सिटी के लिए साथियों यह वीडियो, क्योंकि kanpur यूनिवर्सिटी के वीडियो मैं ज़्यादा अपलोड करता हूं, इसलिए साथियों यह इन्फॉर्मेशन kanpur यूनिवर्सिटी के सभी दोस्तों के लिए है। साथियों किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रत्येक प्रश्न पाँच अंकों का है, अधिकतम पचहत्तर शब्दों में अतिलघु उत्तर अपेक्षित है। साथियों आप सभी को दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं जो कि पाँच पाँच नंबर के हैं। यहाँ साथियों कितना हो जाएगा आप सभी का नंबर दस नंबर के हो जाएंगे साथियों दो क्वेश्चन, जिसमें साथियों पांच क्वेश्चन दिए होते हैं दिए होते हैं उनमें से आप सभी को दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं। साथियों यहाँ देख सकते हैं सिंधु एवं वैदिक सभ्यता के बारे में संक्षेप में लिखिए, इसके बारे में भी लिख सकते हैं साथियों, या फिर साथियों आईसीएआर परियोजना के बारे में लिख सकते हैं, या फिर पौधे के लिए सिंचाई का क्या महत्व है इसके बारे में भी लिख सकते हैं, या फिर पृष्ठीय एवं भूमिगत जल निकास के बीच बीच अंतर स्पष्ट कीजिए, यह भी लिख सकते हैं साथियों, या फिर टिकाऊ खेती क्या है। इनमें से साथियों आप सभी को दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं। साथियों लिखना कैसे है ये भी अभी आपको बताऊंगा, सबसे लास्ट में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको हेडिंग डालनी है और किस प्रकार से वहाँ पे आंसर लिखना है। साथियों सेक्शन साथियों बी यानी कि खंड बा, ये भी साथियों खंड भी डालना है वहाँ पे, जब आंसर लिखना है तो खंड खंड आ लिखना है या फिर बा है तो बा लिखना है या फिर सा है तो सा लिखना है, या section A, section B, section C, ऐसे भी ये सारा इन्फॉर्मेशन अभी साथियों लास्ट में देंगे। यहाँ पे दे रखा है साथियों, निम्नलिखित तीन प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। प्रत्येक प्रश्न दस अंक का है साथियों, अधिकतम 200 वर्ड शब्दों में लघु उत्तर अपेक्षित है। साथियों इसमें 200 शब्दों में लिखना है ये साथियों। इसमें साथियों कितने क्वेश्चन दे रखे हैं, तीन क्वेश्चन दे रखे हैं, जिनमें से एक क्वेश्चन का आंसर देना है। मृदा की उत्पादकता पर निबंध लिखिए, इस पे भी लिख सकते हैं, या फिर आप सभी को प्राचीन भारत में फूलों की खेती के बारे में लिखिए, या फिर साथियों भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व है, यह भी लिख सकते हैं। साथियों अब आ गया है साथियों सेक्शन सी यानी कि खंड सा, इसमें भी साथियों बताने वाला हूँ कि कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कितने नंबर के होते हैं साथियों। इसमें होते हैं साथियों पाँच क्वेश्चन होते हैं, दो क्वेश्चन के आंसर देने होते हैं साथियों, पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन होता है, यानी कि यहाँ पर साथियों तीस नंबर मिल जाएंगे। कितने हो जाएंगे, तीस नंबर। क्वेश्चन देख लेते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए थे साथियों। वर्षा जल संरक्षण की विभिन्न विधियां क्या हैं साथियों, इस पे लिख सकते हैं, या फिर निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए, जैसे कि ए रेशों वाली फसलें, या फिर साथियों फसलों का वनस्पतिक वर्गीकरण, कृषि एवं खाद्य प्रबंधन, या फिर फसल चक्र, या फिर साथियों कृषि में महिलाओं की भागीदारी। इनमें से साथियों सभी का क्वेश्चन देना होगा। निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए, सभी पर साथियों टिप्पणी लिखना पड़ेगा, या फिर आप साथियों इसका भी दे सकते हैं, भारत की प्रमुख फसल पद्धतियों का विस्तार में विस्तार से वर्णन कीजिए, या फिर साथियों बरानी फसल बरानी फसल पद्धतियों के संसीय प्रबंध की संख्या की व्याख्या कीजिए दोस्तों, सॉरी। भारत में पाए जाने वाले मृदा समूहों की विस्तार से व्याख्या कीजिए। इनमें से साथियों आप सभी को दो क्वेश्चन के आंसर देने हैं पाँच में से। तो दोस्तों आप सभी को आप बताएंगे कि किस प्रकार से साथियों लिखना है। साथियों अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, लेकिन फिर भी मैं आप सभी को समझा देता हूँ साथियों किस प्रकार से हेडिंग आपको डालना है।
यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं साथियों, बिल्कुल ऐसे ही लिखना है साथियों। अगर इंग्लिश में लिखते हैं तो इंग्लिश में लिखिए, हिंदी में आप लिखते हैं तो हिंदी में लिखिए, कोई दिक्कत नहीं होता है साथियों। सिर्फ आपका आंसर सही होना चाहिए और अच्छे से शुद्ध भाषा में और साफ-साफ लिखना होना चाहिए साथियों। स्केच ज़रूर होना चाहिए, जब लिखें आप हेडिंग डालें तो स्केच से अच्छे से डालें जिससे कि वो अच्छे से दिखना चाहिए। सेक्शन सी यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है आंसर नंबर वन, यहाँ पे शॉर्टकट में यहाँ पे डाल दिया है कि सी। यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे आंसर शुरुआत कर दिया है, यहाँ पे पूरा आंसर लिख दिया है। आंसर लिखने के बाद उसके बाद और भी जो हेडिंग्स होती हैं वो डाल सकते हैं। इसी प्रकार से साथियों आप अपनी हेडिंग्स और अच्छे से इन प्रश्नों को पढ़ के क्वेश्चन का आंसर देंगे तो साथियों आप सभी के हंड्रेड परसेंट एट्टी प्लस नंबर होंगे, स्कोर करेंगे साथियों हर सब्जेक्ट में। इसलिए साथियों आप सभी मेहनत कीजिए, हमसे जुड़कर इस चैनल से जुड़ जाइए। आप सभी के लिए इतने अच्छे अच्छे सेशन लाने वाला हूँ आप सभी के लिए, जो आप सभी कहेंगे जी हाँ आपने हमारी पढ़ाई के लिए बहुत अच्छा काम किया है। इसलिए साथियों अपने दोस्तों को भी यह वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। प्लीज़ दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। साथियों यह इन्फॉर्मेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।